नमस्कार, मैं संजय सनम यूट्यूब के सभी व्यूवर्स का हृदय से अभिवादन करता हूँ। व्यूवर्स, कोरोना संक्रमण से हमारा देश युद्ध स्थिति पर संघर्ष कर रहा है। कई जगह स्थिति थोड़ी सहज हुई है, लेकिन बहुत सारी जगह ऐसी है जहाँ स्थिति अभी भी जटिल है। और हमारी एक गलती, हमारी एक गुस्ताखी, हमारी एक लापरवाही, एक नादानी बहुत बड़ी कीमत अदा कर सकती है। हमने देखा कुछ दिन पहले कुछ घटनाएँ हुई, कुछ मजबूरी की वजह से हुई, कुछ नादानी की वजह से हुई, कहा जाता है कि साजिश की वजह से हुई, और कुछ घटनाएँ जब समझदार लोगों की नादानी से होती है तब फिर सवाल बहुत बड़ा खड़ा होता है। अभी कल परसों से एक वीडियो वायरल हो रहा है, किस समाज का है, किस संप्रदाय का है, मैं वो उल्लेख नहीं करूंगा, मैं वो बात नहीं कहना चाहता, क्योंकि मेरा मकसद न तो किसी समाज के बारे में उसे टारगेट करना है, न ही किसी संप्रदाय को टारगेट करना है। लेकिन मेरा मकसद ये ज़रूर है कि समझदार लोग ऐसी खामियां, ऐसी गुस्ताखियां क्यों कर रहे हैं। वो वीडियो साधना तपस्या की पराकाष्ठा का है, संथारा संलेखना से इस लोक से उस लोक की यात्रा का है। हम उस पराकाष्ठा को नमन करते हैं, हम उस पुण्यात्मा को नमन वंदन करते हैं, श्रद्धा सुमन समर्पित करते हैं। उन्होंने बहुत बड़ी साधना, तपस्या और संलेखना संथारा करीब सैंतीस दिनों का किया और उसके बाद उन वो इस लोक से उस लोक की यात्रा पर चले गए। उस पुण्यात्मा को हम पुनः हृदय से नमन वंदन करते हैं, श्रद्धा सुमन समर्पित करते हैं। उस परिवार के प्रति भी हमारी भावना में श्रद्धा है, उस परिवार को भी हम श्रद्धा से, सम्मान से नमन करते हैं। उस समाज को भी श्रद्धा और सम्मान से नमन करते हैं जिस समाज में ऐसे तपस्वी श्रावक श्राविकाएं होते हैं, संत साध्वियां होती है। लेकिन अब बात दूसरी है, अगर यह माहौल कोरोना का नहीं होता, अगर सोशल डिस्टेंसिंग की बात नहीं होती, अगर संक्रमण का खतरा नहीं होता, तो निश्चित रूप से ये जो यात्रा है, अंतिम यात्रा, उनकी आप गाजे बाजे के साथ करते, पूरा समाज आता, एक समाज नहीं बहुत सारे समाज आते, कोई दिक्कत नहीं थी, होता आया है। लेकिन जब सोशल डिस्टेंसिंग की बात बार-बार सरकार, प्रधानमंत्री, प्रशासन कह रहा है, उसके बावजूद उस वीडियो में जिस तरह का दृश्य दिखा, जिस तरह से पुरुष, जिस तरह से महिलाएं और एक जगह तो संत अपनी गीतिका या भजन सुना रहे थे और उनके साथ पुरुष और एक तरफ महिलाएं, ये क्या ये क्या हम बताना चाह रहे हैं? जहाँ से निज पर शासन, फिर अनुशासन की गूंज उठी है, उस निज पर शासन फिर अनुशासन को का हम कितना अनुसरण कर रहे हैं? क्या हमने उस शंखनाद की धज्जियाँ नहीं उड़ाई? क्या हमने सरकार के उस नियम कायदे कानून का उल्लंघन नहीं किया? आप कहेंगे कि हमने अनुमति ले ली। हो सकता है आपने सरकारी जो एक औपचारिकता होती है उसको आपने पूरा कर दिया होगा, लेकिन एक भी अगर संक्रमण उसकी वजह से हो गया तो फिर अंगुली किस पर आएगी? आज पूरे देश में तबलीगी जमात की बात हो रही है, क्योंकि उनकी वजह से आंकड़े कितने तेजी से बढ़े हैं। मैं नहीं चाहता कि किसी और समाज पर ऐसे प्रश्न उठे। हालाँकि तबलीगी जमात की मैं किसी से तुलना नहीं करता, किसी की भी किसी से तुलना नहीं है, क्योंकि वहाँ पर जो घटनाएँ हुई वो अशालीन थी और यहाँ पर कोई अशालीनता की बात नहीं थी। यहाँ पर शालीनता थी, मर्यादा थी, गरिमा थी, पर ये सोशल डिस्टेंसिंग का खुला खुला उल्लंघन था और ये निज पर शासन फिर अनुशासन का भी उल्लंघन था। हम किसे संदेश देंगे, हम क्या पैगाम देंगे? एक तरफ तो हम कहते हैं कि हम गवर्नमेंट के दिशा निर्देशों का पालन कर रहे हैं और दूसरी तरफ हम अपनी परंपरा, अपना जश्न, अपना उत्सव निभाने के लिए सरकार के कायदे कानून का उल्लंघन कर रहे हैं, बल्कि देश को विकट परिस्थिति में डालने की अप्रत्यक्ष रूप से कोशिश कर रहे हैं। एक बात हमेशा याद रखिए, धर्म मार्गदर्शक होता है, मार्ग दिखाता है, लेकिन जब राष्ट्र पर कोई आपदा विपदा आती है तब राष्ट्र धर्म बड़ा होता है। फिर धर्म की परंपराएँ घरों में निभाई जाती है। आप देखिए, मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारे सब बंद हैं। उसके बाद इस तरह का माहौल बनाना कितना उचित था। आपकी श्रद्धा थी, आपकी भावना थी, मन से वो भाव, मन से वो उद्गार दिए जाते और इस अंतिम जो ये पड़ाव था उसको बहुत कम लोग जाकर के वहाँ पर अपनी औपचारिकता पूरी करते। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी के पिताजी का निधन हो गया, उसके बावजूद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने राष्ट्र धर्म निभाया और ये संदेश दिया कि बहुत कम से कम लोग उनकी अंत्येष्टि में शारिक हों। लॉकडाउन का पालन ये हम सबके जीवन के लिए आवश्यक है।
हमारी एक गलती न जाने कितनों को तकलीफ दे सकती है। हम क्यों किसी की तकलीफ का कारण बने? हम क्यों अपनी तकलीफ और अपने के द्वारा दूसरे की तकलीफ का कारण बने? और अगर ये काम किसी भी धर्म की देरी से होता है तो फिर सवाल बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं। मैं किसी धर्म का, किसी संप्रदाय का, किसी पंथ का नाम नहीं ले रहा हूं। मैं अपनी इस क्लिप के साथ वो वीडियो भी अटैच नहीं कर रहा हूं, क्योंकि वो, वो वीडियो अगर ये कोरोना संक्रमण की बात नहीं होती तो निश्चित रूप से मैं अपने श्रद्धा सुमन समर्पित करता हुआ वो वीडियो भी उसमें दिखाता। लेकिन इस वीडियो में जिन लोगों ने इस तरह की गुस्ताखी की है, उन्होंने लॉकडाउन का उल्लंघन किया है, उन्होंने देश के कायदे कानून का उल्लंघन किया है और ये गलत हुआ है। ये वीडियो मेरे पास दूसरे समाज के लोगों के द्वारा भी आया है। आप ये मत समझिएगा कि उसी समाज के लोगों के माध्यम से बात आ रही है, दूसरे समाज के लोगों के द्वारा भी आया है और सवाल हो रहे हैं कि ये क्या जरूरी था। अब आप सोचिए, जब ये सवाल होता है तो सवाल कहां तक जाता है, किस पर होता है? क्या हम सब चुप हैं? कहीं कोई हमारी नजर नहीं खुली कि हम क्या कर रहे हैं, हमको क्या करना चाहिए? बहुत अफसोसजनक ये वाक्य, इतनी बड़ी गरिमा, इतनी बड़ी तपस्या, इतनी बड़ी साधना और जीवन के उत्कर्ष पर एक आत्मा जिन्होंने अपने जीवन के सफर को इतने बड़े ऊंचे पायदान पर सफर किया है, वहां तक पहुंचाया है, उसे हम हृदय से नमन करते हैं, प्रणाम करते हैं, वंदन करते हैं। लेकिन उसके बाद श्रावक, श्राविका, समाज और संतों ने क्या किया, यह प्रश्न है। मैं क्षमा याचना के साथ अपनी ये बात कह रहा हूं। एक पत्रकार का ये दायित्व है, ये जिम्मेदारी है। हम हर अच्छी बात को स्वीकार करते हैं, लेकिन जब कोई गलती राष्ट्र पर भारी पड़ती है तो उसे अनदेखा नहीं किया जा सकता। और ये जो हुआ है वो वही हुआ है, निज पर शासन फिर अनुशासन की धज्जियां उड़ाई गई है। ये देश के कायदे कानून की धज्जियां उड़ाई गई है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि इस घटना का कोई भी ऐसा प्रभाव न पड़े जिससे एक भी संक्रमण बढ़े, क्योंकि अगर एक भी संक्रमण अगर वहां से हुआ तो फिर ये समाज सवालिया निशान पर आ जाएगा।
और उस निशाने पर हम नहीं चाहते कि कोई भी समाज, कोई भी संप्रदाय आए। लेकिन ये गुजारिश जरूर करते हैं कि जब तक इस विकट समस्या का समाधान पूरा ना हो जाए, जब तक जनजीवन पूरा सामान्य ना हो जाए, तब तक कृपया कोई ऐसी हरकत न हो, कहीं भी न हो, कृपया न करें। भावनाओं से अपनी आहुतियां दें, श्रद्धा की, वंदन की, जो भी भावना है वो अपनी भावनाओं से दे। कृपया सरकारी कायदे कानून का पूरा पालन करें और सबसे बड़ी बात, अपने ही धर्मगुरुओं की, पूर्व के धर्मगुरुओं का जो उद्घोष है उसे न भूलें, निज पर शासन फिर अनुशासन। बहुत बहुत आभार, नमस्कार। अगर मेरे किसी शब्द से कोई हल्ट हुआ हो, किसी को तकलीफ हुई हो तो सविनय माफी चाहता हूं। लेकिन मैं फिर कहना चाहता हूं कि राष्ट्रधर्म सबसे बड़ा है और जब बात राष्ट्रधर्म की आ जाए तो अपनी धर्म की परंपरा, अपने धर्म की मर्यादा को अपने अपने पास, अपने मन से, अपनी आत्मा से ही निभाइए। बाहर उसकी प्रक्रिया को मत कीजिए, मत कीजिए। व्यूवर्स, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत आभार, नमस्कार।